नमस्कार, यूपी की खबरों के मेगा बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। बुलंदशहर के खुर्जा में रविवार को प्रभावी मतदाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि बीते 2 साल से देश प्रदेश ही नहीं पूरी दुनिया कोरोना महामारी से त्रस्त है। डबल इंजन की सरकार ने गरीबों को राशन की डबल डोज दी है। उत्तर प्रदेश आज सर्वाधिक डोज देने वाला राज्य बन जाएगा। हमारी सरकार ने पेशेवर गुंडों और माफियाओं को ही ठीक नहीं किया बल्कि कोरोना जैसी महामारी को भी ठीक किया है। 50,000 पर भारी पड़ने वाली है 500 की संख्या। विश्व के कई देशों में लॉकडाउन, जबकि हमारे यहाँ देश में अभी कोई पाबंदी नहीं है। बुलंदशहर खुर्जा का पाटरी कारोबार दो देश विदेश में पहचान रखता है। हमने ODOP योजना में शामिल किया है। अपने संबोधन में सीएम ने कहा कि अब अपराधी खुले नहीं घूमते बल्कि जेल में दिखाई देते हैं।
यहां के इस उद्योग को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में हमारी सरकार ने लिया, बैंकों से लोन दिलाया, सब्सिडी दी, तकनीक दिया और आज यह उद्योग एक बार फिर से खड़ा होकर के हजारों नौजवानों को रोजगार भी दे रहा है और प्रदेश और देश के विकास में अपना योगदान भी दे रहा है। तो बुलंदशहर को उसकी पहचान भी दे रहा है। भाइयों बहनों, जब हम लोग बुलंदशहर की बात करते हैं तो पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय कल्याण सिंह जी को कौन विस्मृत कर सकता है। प्रदेश की सेवा उन्होंने की, अमूल्य सेवा की और प्रदेश और देश की अमूल्य सेवा के साथ जब बुलंदशहर में हमारे जनप्रतिनिधियों ने एक बात की मांग की, वह मांग थी कि यहां पर भी चिकित्सा सेवा का एक विशेषज्ञ स्वास्थ्य संस्थान खोलना चाहिए।
यूपी में विधानसभा चुनावों को लेकर बीजेपी सहित सभी दलों ने प्रथम चरण के मतदान को लेकर अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। इसी कड़ी में बीजेपी के यूपी प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान आगरा पहुंचे, जहां पर उन्होंने जयंत चौधरी के कहे चवन्नी नहीं हूं जो पलट जाऊंगा पर बोलते हुए कहा कि बच्चे हैं, बच्चों से गलती हो जाती है। साथ ही उनका कहना था कि बीजेपी में हवाई चप्पल पहनने वाला व्यक्ति हवाई जहाज में यात्रा कर रहा है, ये सिर्फ बीजेपी शासन में ही संभव है। धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि जो चांदी का चम्मच लेकर पैदा होते हैं उन्हें समाजवाद का अर्थ नहीं पता। बीजेपी सर्व समाज की पार्टी है, सभी को साथ लेकर चलती है।
14 से शुरू होकर 2022 की आज जनवरी महीने की अंतिम रविवार की आज 22 की पहला मन की बात था। मन की बात की कोई राजनीतिक रूप रंग नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने निरंतर कई महीनों से रविवार को देश के साथ एक अनोखा जनसंवाद का परंपरा शुरू किया है। यही तो हमारी देश की विशेषता है। बातचीत करना, भाव की आदान प्रदान करना, लोगों की सुनना, लोगों को अपने प्रेरणादायी अनुभवों को साझा करना, यही मन की बात की रही है, यही मन की बात में होती रहती है।
यूपी में चुनाव प्रचार को लेकर बीजेपी का डोर टू डोर अभियान जारी है। इसी कड़ी में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा फिरोजाबाद के शिकोहाबाद पहुंचे, जहां पर उन्होंने डोर टू डोर अभियान चलाया। यहां पर उनका जगह जगह जोरदार स्वागत हुआ। इतना ही नहीं, महिलाओं ने छतों से उन पर फूलों की बारिश की, साथ ही लोगों ने उनकी आरती उतारी। इतना ही नहीं, मुस्लिम महिलाएं भी सड़क पर थाली लेकर उनके स्वागत में खड़ी दिखाई दी। शिकोहाबाद के बड़े बाजार में जेपी नड्डा ने लोगों से बीजेपी के पक्ष में वोट डालने और दोबारा यूपी में बीजेपी की सरकार बनाने की अपील की है। ठीक है। आगरा पहुंची केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, जिन्होंने नॉर्थ ईदगाह कॉलोनी में प्रभावी मतदाता संवाद कार्यक्रम में शिरकत की, जहां पर दक्षिण विधानसभा से बीजेपी प्रत्याशी के लिए प्रचार किया। बता दें कि योगेंद्र उपाध्याय दक्षिण विधानसभा से बीजेपी के प्रत्याशी हैं। तस्वीर आप देख सकते हैं, आगरा की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर योगेंद्र उपाध्याय के पक्ष में चुनाव प्रचार करने के लिए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पहुंची। यहां पर उन्होंने बीजेपी के पक्ष में वोट मांगे। क्या बाइट नहीं है? बरेली के बहेड़ी विधानसभा क्षेत्र पहुंचे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में समर्थन मांगा है। बहेड़ी के डीआर पैलेस में नुक्कड़ सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने वोटरों को साधने की कोशिश की। साथ ही इस दौरान उन्होंने सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी पर जमकर हमले किए। उन्होंने योगी सरकार में चल रही कल्याणकारी योजनाओं के बारे में वोटरों को विस्तार पूर्वक बताया। साथ ही 14 फरवरी को मतदान के दिन वोटरों को सपा बसपा को उखाड़ फेंकने के साथ बीजेपी के पक्ष में मतदान करने की शपथ दिलाई। बता दें कि बहेड़ी में मौर्य वोटरों की संख्या करीब 50,000 के आसपास है।
वहीं दर्शकों, यूपी चुनाव को लेकर बीजेपी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाह रही। इसी कड़ी में इटावा से बीजेपी विधायक और उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी से खास बातचीत की हमारे सहयोगी दीप कुमार यादव ने। इस दौरान क्या कुछ कहना है आपको सुनवाते हैं।
इस समय हूँ सिद्धार्थनगर जिले के इटवा विधानसभा में। मेरे साथ है इटवा से विधायक और प्रदेश सरकार में राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी जी। आइए हम उनसे बात करते हैं इटवा विधानसभा के बारे में। मंत्री जी, आपका तो न्यूज़ वर्ल्ड पे स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
ये बताइए मंत्री जी, आपको बीजेपी ने एक बार फिर से भरोसा जताया आपके ऊपर और आपको टिकट दिया है चुनाव में लड़ने के लिए, तो आपके लिए इटवा विधानसभा के लिए क्या मुद्दे होंगे, किन मुद्दों के साथ आप चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व के प्रति हृदय से आभार व्यक्त करता हूं कि मेरे जैसे एक सामान्य पृष्ठभूमि के साधारण किसान परिवार के बेटे पर लगातार इटवा जैसी महत्वपूर्ण सीट पर पार्टी ने भरोसा जताया है। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि पार्टी के भरोसे पर खरा उतरूं। एक बार फिर से पिछली बार की तरह ऐतिहासिक जीत भारतीय जनता पार्टी को इटवा में मिले। मैंने पिछले 5 साल में अपने भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार और मोदी सरकार के कार्यकाल में उनके आशीर्वाद से पिछले 5 साल में सड़कों के मामले में, inter college, degree college, ITI, polytechnic सहित शिक्षा क्षेत्र के मामले में, अस्पतालों के मामले में, और जिस विधानसभा में आज़ादी के बाद एक भी टाउन एरिया नहीं था, एक भी नगर पंचायत नहीं था, इटवा और बिस्कोहर नगर पंचायत बनवा करके बाढ़ से रोकथाम के उपायों को लेकर, चाहे बंदों की बोल्डर पिचिंग हो, चाहे जगह जगह रेगुलेटर बनाने हो उसको लेकर के, चाहे आज़ादी के बाद प्रतीक्षित एक गौरा घाट का पुल हो उसका निर्माण करा के, जो काम पिछले 5 साल में इटवा में हुआ है, जनता कहती है कि 50 साल में जो नहीं हुआ वो हुआ। इसको लेकर जनता के बीच अभी जा रहा हूं और आने वाले दिनों का संकल्प यह है, यद्यपि कि उसके लिए भी प्रक्रिया शुरू है, जमीन आरक्षित हो गई है, केवल धन का आवंटन होना बाकी है। इटवा अस्पताल को ध्वस्त करा करके पुराना हो चुका है, 50 बेड का नया अस्पताल, रोडवेज बस स्टेशन की स्थापना जिसके लिए सरकार से स्वीकृति मिल चुकी है लेकिन जमीन नहीं मिल पाई, मार्केट में इस कारण नहीं हो पाया, फायर स्टेशन की स्थापना और मिनी स्टेडियम की स्थापना, ये 4 चीजें ऐसी हैं जो प्रक्रिया में है, आधा काम हो चुका है। इन कामों को पूरा कराना ये अगले कार्यकाल की सर्वोच्च प्राथमिकता है।
इटवा के लिए आपके द्वारा एक नारा दिया गया है, इटवा शून्य से शिखर की ओर, तो क्या ऐसे काम रह गए जो आपके द्वारा इस 5 सालों में नहीं हो पाया है? अब की बार अगर जनता आपको चिन्हती है तो क्या करेंगे इटवा के लिए?
देखिए, जब मैं विधायक बना तो इटवा विकास की दृष्टि से शून्य था, कुछ भी नहीं था जिसको बता सकते। इसलिए इटवा का नाम भी कोई आज भी देखते होंगे आप, समय समय पर इटवा की जगह पर इटावा आ जाता है। सपने बहुत दिखाए गए। एक चीनी मिल का शिलान्यास आदरणीय मुलायम सिंह जी से कराया गया, कहा गया था इटवा को इटावा बनाया जाएगा। वो मिल की बात छोड़िए, वो शिलान्यास का पत्थर भी नहीं दिखाई देता है। हम लोग तो जिसका शिलान्यास करते हैं उसका लोकार्पण भी करते हैं। मैंने जो आपसे कहा कि हमारी 3-3 सड़कें 7 मीटर चौड़ीकरण हुई, शाहपुर सिंगारजोत मार्ग, जकैया कठेला मार्ग, इनका चौड़ीकरण का काम चल रहा है। इटवा बेलवा हुरलापुर रोड 22 किलोमीटर का चौड़ीकरण का कार्य पूरा होने वाला है। ऐसी पचासों सड़कें क्षेत्र की बन रही हैं, सब चीजें हो रही हैं। लेकिन जो मैंने आपसे अभी कहा उसके लिए भी शुरुआत कर चुका हूं। Roadways bus station, fire station, mini stadium और इटवा अस्पताल का नया भवन और उसका उच्चीकरण, ये चार ऐसी चीज हैं। इटवा में जो नारा है वो शून्य से शिखर की ओर है। शिखर तो कभी आता नहीं, शिखर अनंत होता है। मेरा सपना है कि इटवा पूर्वांचल के सबसे विकसित विधानसभा क्षेत्रों में गिना जाए। तो ये चार चीजें ऐसी हैं, वो अगले कार्यकाल में जब पूरी हो जाएंगी तो एक तहसील में, एक विधानसभा में जो कुछ होती हैं वो सब चीजें इटवा में हो जाएंगी और वो हमारा सपना पूरा हो जाएगा।
ये थे उत्तर प्रदेश के मंत्री जी जो हमसे बात करने के लिए थे और इनका कहना है कि पहले इटवा नाम नहीं लोग जानते थे, इसको इटावा कहते थे, लेकिन मेरे प्रयासों से आज लोग इसे इटवा जानते हैं और इटवा में मैंने बहुत विकास किया और जनता हमको चुनती है तो इटवा को और विकास की ओर लेके जाएंगे।
बिजनौर में बीजेपी ने चुनाव जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। इसी कड़ी में अंतर्राष्ट्रीय महिला खिलाड़ी बीजेपी नेता बबीता फोगाट बिजनौर पहुंचे। बिजनौर पहुंचने पर बबीता फोगाट का जोरदार स्वागत किया गया। वहीं नुमाइश मैदान चौक पर चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा पर फूल माला का माल्यार्पण किया गया। वहीं मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि जिले में फिर से कमल खिलेगा और मैं जनता से बीजेपी के पक्ष में वोट मांगने की अपील करने आई हूँ। खेल के मैदान में से सियासत के मैदान में आने पर संघर्ष करना पड़ता है। खेल और सियासत के गुण सब यहीं से सीखे जाएंगे।
देखिए, मकसद में भारतीय जनता पार्टी ने युवा मोर्चा की पश्चिम क्षेत्र का प्रभारी बना रखा और उत्तर प्रदेश का सह प्रभारी। तो आज युवा मोर्चा के साथ हमारे जो प्रत्याशी हैं उनके लिए कंपेनिंग करेंगे और भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल यहाँ से खिला के लेके जाएंगे, तो लोगों के बीच में जाकर जनसंपर्क करेंगे।
अच्छा, क्या डोर टू डोर कैंपेन करने का भी प्रोग्राम है आपका?
डोर टू डोर भी करेंगे, जनसभा भी करेंगे, जाके अपने क्षेत्र अपने समाज के जो लोग हैं उन लोगों से मुलाकात भी करेंगे और अपन एक निवेदन करेंगे कि जिन्होंने आपको सुरक्षा दी है, जिन्होंने आपके क्षेत्र का विकास कराया है और जो आपके क्षेत्र का विकास कर सकते हैं, आपके देश का विकास कर सकते हैं, ऐसे भारतीय जनता पार्टी को आप वोट दीजिए। ये अपील हम लोगों से करेंगे।
वहीं गोंडा पहुंचे केंद्रीय प्राविधिक मंत्री जितिन प्रसाद का पार्टी नेताओं और पदाधिकारियों ने जोरदार स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं से मुलाकात की, साथ ही प्रबुद्ध वर्ग संवाद सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने बीजेपी को मजबूत करने की अपील की है। अमेठी की जगदीशपुर सीट से समाजवादी पार्टी ने रचना कोरी को प्रत्याशी बनाया है। रचना कोरी को पहली बार विधानसभा के लिए जगदीशपुर सीट से प्रत्याशी बनाया गया है। जगदीशपुर से दो बार बीजेपी जीती है तो एक बार सपा ने भी परचम लहराया है। ऐसे में जगदीशपुर विधानसभा में प्रचार के दौरान रचना कोरी से खास बातचीत की हमारे सहयोगी योगेंद्र श्रीवास्तव ने। इस दौरान क्या कुछ उन्होंने कहा, आप भी सुनिए।
आ रही हैं जगदीशपुर विधानसभा में राधेश्याम जी को,
देखिए, ये जो कार्यक्रम आप देख रहे हैं, इतना डेकोरेशन देख रहे हैं, ये एक कार्यक्रम जो है ये एक रेस्टोरेंट का उद्घाटन है। इससे पहले वो अपना कांग्रेस से हैगा अपना विधायक रहे हैं और उनको भी हैगा यहाँ की जनता हैगा सम्मानित से उनको भी बुलाई गई है, मुझे भी बुलाई गई है। रही बात हैगा उनका कांग्रेस में छोड़ के सपा में आना कि क्या, ये उनकी जिम्मेदारी है।
आपको तो समर्थन कर रहे हैं, चूंकि नज़दीकियां काफ़ी दिखी आपके साथ।
बम्पर वोटों से जीतूंगी तो आप देख लीजिएगा समर्थन हो रहा है।
तो इसका मतलब मान रहे हैं कि कांग्रेस के गढ़ में आप ये मान रही हैं कि कांग्रेस के गढ़ में ही कांग्रेस को तोड़ रही हैं और 2022 के चुनाव में जगदीशपुर के किले को फतेह करेंगी।
चलिए 2022 में 10 मार्च को देखते हैं। फतेह मुबारक हो आपको।
विधानसभा के ऊंच गांव में एक रेस्टोरेंट के उद्घाटन की था और उसी में मुलाकात हुई और मुलाकात में एक खास बातचीत, उसमें इन्होंने आरोप लगाया है प्रदेश सरकार पर कि प्रदेश सरकार ने विकास नहीं किया है। जगदीशपुर विधानसभा में तो बिल्कुल विकास नहीं किया है, लेकिन नतीजों के लिए हमें भी इंतज़ार करना होगा 10 मार्च का। 10 मार्च में अब जगदीशपुर विधानसभा क्षेत्र के मतदाता प्रत्याशियों के भाग का फैसला करेंगे और सरकार किसकी बनती है। फिलहाल रचना कोरी जी का दावा है कि प्रदेश में अखिलेश यादव जी की सरकार बनेगी और जगदीशपुर विधानसभा से वो चुनाव जीतेंगी। श्रीवास्तव, अमेठी से News World India.
फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक ले, कहीं जाइएगा नहीं। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। मेरे भारत में लोगों को बरगलाना इतना आम क्यों हो गया है? मेरे भारत में फेक न्यूज फैलाना इतना आम क्यों हो गया है? तो ऐसे में जब सच और झूठ के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल, तब Bharat@9 में हम बात करेंगे उस परत दर परत की जहां से सच बेनकाब होगा। आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ईमानदार लफ्ज अपने रास्ते ढूंढ लेते हैं।
अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं तो हम झूठ की दीवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते। तो सोमवार से शुक्रवार तक मुलाकात होगी आपसे News World India के special news broadcast Bharat at 9 पर।
देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ सिर्फ News World India पर।
वक्त बदला, सरकारें बदली, चेहरे बदले, मुद्दे बदले, नहीं बदला तो उसका अंदाज।
गद्दा सूबे की कमान एक बार फिर से संभालेंगे।
कल को आप मुझे प्रधानमंत्री का मौका, ऐसे इनसे मौके से थोड़ी मौका प्रस्त थोड़ी हूं मैं।
जिसके सवाल बने Uttarakhand की आवाज।
125 ठेके ज्यादा दे दिए।
ये ठेका खोलना मेरी मजबूरी।
18 सालों में ऐसी जगह पर जहां पे आज तक कभी शराब की दुकानें नहीं खुली, आपने वहां पर शराब के ठेके दे दिए।
जगह नहीं, अंदाज वही।
आप लोग बताते नहीं, सफेद पोश का नाम लेते हैं, वो सफेद पोश कौन है आप बताते नहीं।
हम क्यों बताएं, तुम बताओ, इनको करना चाहिए।
आपको इस जांच से डर तो नहीं लग रहा?
हमें काहे को डर भैया?
तो अपना ने लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जा पानी कम था। हरीश रावत के साथ भी यही हुआ।
देखिए पूछता है Uttarakhand तिलक चावला के साथ सोमवार से शनिवार शाम 5 बजे।
सरकारों से सवाल पूछना है मेरी आदत। मैं वो नहीं हूं जो सत्ता से सवाल नहीं पूछते, मैं वो हूं जो सत्ता से ही सवाल पूछता हूं। मैं जनता के मुद्दे उठाता हूं, उसी पे बात करता हूं। राष्ट्रहित राष्ट्रहित राष्ट्रहित, किसी ने राष्ट्रहित नहीं दिखाया।
मेरा अंदाज है बेबाक। माननीय मेनका गांधी जी, आपने कहा कि तुम्हारे पिता क्या चपरासी थे, तो सुनिएगा, सांसद जी हमारे देश के प्रधानमंत्री भी चाय बेचते थे।
हम उठाते हैं आपके मुद्दे। माहौल गर्म है, मुद्दा भी गर्म है। ठोक बजा के पूछिए इनसे कि क्या वादे कर रहे हो, नहीं कर रहे हो तो रिजाइन करोगे। अपना जोश और वोट बचा के रखिएगा। चलिए, भारत माता की।
हम लेते हैं सीधा सरकारों से जवाब। बहुत सारे सवाल हैं, जवाब दीजिएगा। इस आंदोलन में बहुत सारे किसानों ने अपनी जान गंवा दी। लखीमपुर तो आप पहुंच गए, पंजाब में क्या किसी किसान की मौत नहीं हुई?
न पक्ष न विपक्ष, सिर्फ निष्पक्ष। सब यहाँ किसान परिवार से आते हैं, आप क्यों खेत दिखा रहे हैं? आपकी सरकार में किसान क्या खुदकुशी नहीं करते थे? तब आपकी सरकार आती है।
हम हैं News World India.
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। प्रतापगढ़ में राष्ट्रीय उदय पार्टी और आजाद समाज पार्टी गठबंधन प्रत्याशी सरिता पाल के समर्थन में राष्ट्रीय उदय पार्टी के पदाधिकारियों ने घर घर जाकर जनसंपर्क किया। साथ ही प्रत्याशी को भारी मतों से जीत दिलाने की अपील की। बता दें कि सरिता पाल को विश्वनाथगंज से गठबंधन प्रत्याशी बनाया गया है।
पीलीभीत जिले की और 3-3 सीटों पर बीएसपी ने अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। 127 सदर विधानसभा से जहां मुश्ताक अहमद को प्रत्याशी बनाया गया है, तो वहीं 128 बरखेड़ा विधानसभा से मोहन स्वरूप वर्मा, तो 129 पूरनपुर रिजर्व सीट से अशोक कुमार राजा को टिकट दिया गया है। तो पीलीभीत की 3 सीटों पर बीएसपी ने अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किन किन प्रत्याशियों की घोषणा की गई है। इस लिस्ट के जरिए बता दिया गया है कि पूरनपुर विधानसभा के कौन कौन लोग लड़ने वाले हैं। तो आपको बता दें, मुश्ताक अहमद को प्रत्याशी बनाया गया है सदर विधानसभा से, वहीं 128 बरखेड़ा विधानसभा से मोहन स्वरूप वर्मा, वहीं 129 पूरनपुर रिजर्व सीट से अशोक कुमार राजा को टिकट दिया गया है। यूपी चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपने जोर आजमाइश में लगी हुई हैं। इसी कड़ी में मेरठ दक्षिण विधानसभा सीट से सपा प्रत्याशी आदिल चौधरी से बातचीत की हमारे संवाददाता मुनव्वर चौहान ने। क्या कुछ कहा उन्होंने, आप भी सुनिए।
मेरे खिलाफ सन 2011 में आचार संहिता का एक झूठा आरोप लगा, जिसका केस नंबर 609 सन 2011 में, जिसमें आरोप है कि मैंने नोट उड़ाए। वह केस अभी तक विचाराधीन है। मेरे खिलाफ 2012 में आचार संहिता के उल्लंघन का एक केस नंबर 121 2012 में, जिसके आरोप था कि मैंने होर्डिंग लगाए। वह केस दिनांक 12/2/18 में ख़त्म हो गया है। उक्त दोनों केसों के बारे में मैंने अपने नॉमिनेशन के शपथ पत्र में भी लिख के दिया।
आगरा के कमला नगर के कावेरी कुंज फेज 2 में युवक ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। बता दें कि युवक दिल्ली में काम करता था। 2 दिन पहले ही वो अपने घर लौटा था। वहीं युवक की मौत के बाद उसके परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। तो युवक ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। परिजनों के बीच कोहराम की खबर आपको बता रहे हैं, जो कि आगरा के कमला नगर के कावेरी कुंज फेज 2 की है। तो आगरा के कमला नगर कावेरी कुंज फेज 2 में युवक ने फांसी लगाकर आत्महत्या की है। युवक दिल्ली में काम करता था। 2 दिन पहले ही वो अपने घर आया हुआ था। युवक की मौत के बाद से परिजनों के बीच हाहाकार की स्थिति है। वहीं फतेहपुर के विद्युत विभाग के अधिकारियों ने फर्जी एसडीओ को पकड़ने का बड़ा खुलासा किया है, जिसके पास कई विभाग के फर्जी I card बरामद हुए। वहीं पकड़ा गया फर्जी एसडीओ अपने आप को विकास दुबे का मुखबिर बता रहा है। वहीं पुलिस फर्जी एसडीओ को हिरासत में लेकर कार्रवाई में जुट गई है।
आज उपखंड अधिकारी प्रथम सदर के माध्यम से सूचना प्राप्त हुई कि उनके कार्य क्षेत्र में सादीपुर में गैस गोदाम के पास में एक बाहरी व्यक्ति उपभोक्ताओं से मैनुअल रसीद के माध्यम से वसूली कर रहा था और उपभोक्ता का नाम सरगुल हसन है।
जिससे 800 रुपये की रसीद काटी गई। जब एसडीओ को जानकारी प्राप्त हुई कि साइट पे रसीदें काटी जा रही हैं, चूँकि विभाग में मैनुअल रसीद काटने का प्राविधान नहीं है, शहरी क्षेत्र में हमारे यहाँ कैश काउंटर्स बने हुए हैं, कैश काउंटर पे ही राजस्व का पैसा या बिल का पैसा जमा करने का सिस्टम है। ऐसी स्थिति में शक हुआ और शक को देखते हुए उपखंड अधिकारी अपनी टीम के साथ वहां पहुंचे और उपभोक्ताओं के सहयोग से उसको दबोचा गया और तत्काल पुलिस को सूचित करते हुए ये उच्च अधिकारियों को भी सूचना दी गई।
कल शाम को 5:30 बजे हमको पुल के ऊपर वहीं पर मिले, अपना लिया और हमको 200 रुपया दिया। हमको दो,
तो आप लोग क्या काम कर रहे थे फतेहपुर जिले में?
हम यही ये जिन मतलब जिनका बैलेंस लाइट का विद्युत का नहीं जमा,
कहाँ पे थे, क्या कर रहे थे जब पकड़े गए आप?
हम्म।
उनके बताने के अनुसार वसूली नहीं, उनका पेड करवाना, या तो चले पेड कर दें जा करके, और या तो पूरा उनका रिकॉर्ड मैं कनेक्शन नंबर, नाम, आधार कार्ड का नंबर ये लिख करके अपना इसमें दिया जाएगा और उसके बाद उनका जमा किया जाएगा।
वसूली और नहीं तो दे दें।
किस?
बलिया के शहर कोतवाली थाना क्षेत्र के हजरतगंज में पुलिस के साथ हाथापाई करने का मामला सामने आया है, जहां पर दो पक्षों के बीच हुए जमीनी विवाद की सूचना पर पहुंची पुलिस को लोगों ने वर्दी पकड़कर थप्पड़ मार दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इतना ही नहीं, महिलाओं ने लाठी लेकर पुलिस के साथ नोकझोंक भी की। वहीं पीड़ित का आरोप है कि कोर्ट में मामला चलने के बावजूद पुलिस कब्जा करवा रही है। जालौन में दो पक्षों के विवाद में हवाई फायरिंग की गई, जहां पर वर्चस्व को लेकर दो गुट आपस में भिड़ गए। वहीं खुलेआम तमंचा लेकर युवक दिखाई दिया। बताया जा रहा है कि देर रात शराब के नशे में धुत युवक किसी बात को लेकर फायरिंग कर रहा था। वहीं वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो गया है। मामला जालौन कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला चुरखीवाल का बताया जा रहा है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।